चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 51। क्वेश्चन क्या बोलता है, find the reaction at D. ठीक है, रिएक्शन क्या निकालना है, डी पे निकालना है, by a load of 1200 newton. 1200 newton लग रहा है in the system shown in figure. ठीक है, ये क्वेश्चन कैसा है, एक बीम है, ठीक है, जिसपे इंक्लाइंड, इंक्लाइंड को दिखाने के लिए कैसे किया है, 4 हॉरिजॉन्टल और 3 वर्टिकल। इसका मतलब क्या होता है, जैसे फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर एक हॉरिजॉन्टल ऐसा बनाऊं और वर्टिकल ऐसा बना रहा हूं, और इस एंगल को अगर मैं थीटा लेता हूं और ये कितना है 4 और ये 3, पाइथागोरस थ्योरम से ये कितना आएगा, 5 आएगा। ठीक है, अब मुझे थीटा की वैल्यू चाहिए। ठीक है, तो थीटा की वैल्यू कैसे निकालूंगा, tan inverse of perpendicular by base. Tan inverse perpendicular कितना है 3, बेस कितना है 4, है ना, तो थीटा की वैल्यू कितनी आएगी, थीटा कितना आया 36.87 डिग्री। ठीक है, अब अगर ये थीटा है मतलब ये थीटा हुआ, ये थीटा हुआ, तो अगर मैं एक हॉरिजॉन्टल बनाऊं तो ये थीटा आएगा, तो साथ ही साथ ये भी क्या हो जाएगा, थीटा होगा, है ना। और ये 90 डिग्री से जाता है, देखिए यहां पर क्या है, रोलर है, ये थीटा है तो ये थीटा हुआ। ठीक है, यहां पर क्या है, रोलर है। रोलर क्या है, एक सिंगल रिएक्शन देगा, और रिएक्शन कैसा होगा, इस डायरेक्शन पे ऐसे जा रहा होगा, है ना, तो वही सेम डायरेक्शन को मैं ऐसे बनाया हूं। अब एक एरो इधर, एक एरो इधर, कैसे, यहां से ये टच हो रहा है तो ये कैसे जाएगा, इसके, इसको क्रॉस करते हुए जाएगा, और इस पे रोलर टच हो रहा है तो रोलर का एक फोर्स यहाँ नीचे जाएगा, कैसे लोड की तरह बिहेव करेगा, इसलिए वो हम यहाँ पर इसको डाउनवर्ड ऐड कर रहे हैं। ठीक है, अब इसका एंगल निकालना है तो ये क्या होता है, 90 डिग्री पे बनाता है। ठीक है, ये 90 डिग्री बनाता है, तो ये क्या होगा, 90 माइनस थीटा। ठीक है, अब इस 90 माइनस थीटा को मैं इस एंगल को क्या कंसिडर कर लेता हूँ, फाई कंसिडर कर रहा हूँ, तो फाई क्या हुआ, 90 माइनस थीटा। अब 90 माइनस थीटा मतलब 90 माइनस 36.87, वैल्यू कितना आ रहा है, 53.13 डिग्री है ना। तो फाई की वैल्यू कितनी आ गई, 53.13 डिग्री। अब ये फाई है, ठीक है, अब ये फाई है तो ये क्या होगा, ये भी फाई होगा, ये फाई है तो ये भी फाई होगा, है ना। अब इस फोर्स को अगर हम रिजॉल्व करें तो ये ऐसे जाएगा और ऐसे जाएगा, तो यहां से एक फोर्स ऐसे जा रहा है और वर्टिकली ऐसा ड्रॉप कर रहा, ठीक है। यहां पर फाई था तो ये क्या बन जाएगा, आर बी कॉस फाई, ये क्या होगा, आर बी साइन फाई। उसी तरीके से यहां पर ऐसा अगर मैं रिजॉल्व करूं तो ये इस साइड से जाएगा, इसके साथ यहां बना रहा है बेस, तो क्या होगा, R B cos phi, R B sine phi, ठीक है। अब FREE BODY DIAGRAM तो आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे बन रहा है। तो FREE BODY DIagram देखिए क्वेश्चन में ये एक पार्ट हो गया, दूसरा पार्ट ये हो गया, तो हम इसको फर्स्ट पार्ट ए ले लेते हैं और इस पार्ट को हम क्या मान लेते हैं, बी पार्ट। तो अगर मैं ए पार्ट को सॉल्व करूं, ठीक है, ए पार्ट को सॉल्व करूं तो मैं क्या कर, मेरे को क्या चाहिए, एक्स डी की वैल्यू चाहिए, ठीक है। क्वेश्चन में रिएक्शन निकालना है डी पॉइंट पे, तो इस पे आर बी की वैल्यू पता होना चाहिए, तो मैं सीधा मोमेंट क्या लगा दूंगा, ए पे लगाऊंगा। तो मैं क्या करता हूं, मोमेंट लगाता हूं एट ए, ठीक है, एंटी क्लॉकवाइज पॉजिटिव। यहां मोमेंट लगाऊंगा तो ये कैसे घूम रहा, क्लॉकवाइज। क्या लिख सकता है इसको, ठीक है, टोटल डिस्टेंस 1। इसके अपोजिट में और कौन सा लग रहा है, ये एंटी क्लॉकवाइज लग रहा है, क्या लिखूंगा, R B sine phi, total distance कितना होगा, 3। That means R B की वैल्यू कितनी आएगी, R B is equals to 1200 into 1 upon 3 sine phi. ये इससे कटेगा तो वैल्यू कितना आ जाएगा, 400 अपॉन साइन फाई। ये क्या हो गया आपका आर बी। अब 400 अपॉन साइन फाई की वैल्यू कितना है, 53.13, वैल्यू कितनी आ रही है, 500 न्यूटन। ठीक है, तो इससे मुझे क्या पता चला, इससे पता चला कि भाई आरबी की वैल्यू कितनी आएगी, 500 न्यूटन, है ना। अब क्या करना है, मुझे सेकंड पार्ट पे वैल्यू चाहिए थी, आरबी वैल्यू मिल गई। अब इसके मदद से मेरे को सॉल्व करना है। अब देखिए ये एक इंक्लाइन पोर्शन है, ठीक है। इंक्लाइन पोर्शन पे हॉरिजॉन्टल पे 1 2 3 जा रहे हैं, वर्टिकल पे 1 2 लग रहा है। मुझे वाई सी की वैल्यू निकालने तो बोला नहीं है, अगर वाई सी बोलता तो सिग्मा वाई लगा लेता। मुझे क्या चाहिए, एक्स सी की वैल्यू चाहिए। अब उसमें कितने अननोन हो गए, 1 2, तो ये दो अननोन निकालने से अच्छा मैं एक्स अगर लगाऊंगा तो 1 2 3, जिसमें दो अननोन हो जाएगा। मैं क्या कर सकता हूँ, सीधा मोमेंट लगा देता हूँ सी पे। इससे क्या होगा, ये तो पूरा गायब हो जाएगा, ठीक है, और इसके साथ ही साथ ये दोनों तो नोन है और ये निकल जाएगा। तो मैं सीधा क्या लगा रहा हूँ, बी पार्ट को सॉल्व कर रहा, मैं क्या करता, मोमेंट एट सी लगा रहा, ठीक है। क्या होगा, एंटी क्लॉकवाइज पॉजिटिव। अब अगर मैं देखूं तो यहां से यहां तक का डिस्टेंस कितना है, 1.05 मीटर, और यहां से यहां तक का डिस्टेंस कितना है, 1.45 मीटर, ठीक है। अब मुझे क्या इस, इस फोर्स के लिए ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस चाहिए और इस फोर्स के लिए ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस चाहिए, ठीक है। तो इसके लिए सबसे बढ़िया तरीका क्या है, एक ऐसा ट्रायंगल लेता हूं, ठीक है। इस ट्रायंगल पे ये जो टोटल लेंथ है, यहां से यहां तक का लेंथ, ये कितना है, 1.05 और 1.45, तो इसको ऐड करने से कितना आएगा, 2.5, ठीक है। ये 2.5 आएगा और एंगल यहां पर आपका कितना है, थीटा है, 2.5 आया, ठीक है। अब मैं क्या कर सकता हूं, ये पर्टिकुलर ट्रायंगल पे अभी मैंने आपको बताया था इस ट्रायंगल के बारे में कि ये 3 4 5 एक पेयर बनता है। अब 2.5 के लिए डिवाइड कर दूंगा अगर 5 को 2 से, तो कितना आएगा, 2.5 आएगा। और बेस के साथ क्या होना चाहिए, 4 का टर्म, तो ये कितना हो जाएगा, 2, 2 से डिवाइड करके तो ये कितना हो जाएगा, 1.5, ठीक है। ये शॉर्टकट तरीका है ऐसे सॉल्व करने का। अगर आपको ये समझ में आ रहा है तब तो ठीक, नहीं आता मैं कॉमन फॉर्मूला अगर बनाऊं, ठीक है, तो क्या लिख सकता, ये क्या है, थीटा है, और मान लेते हैं ये एल है, तो ये क्या होगा, एल कॉस थीटा, और ये क्या होगा, एल साइन थीटा, ठीक है। ये तो मैं कितने बार बता चुका हूं।
अब क्या है, देखिए ये मुझे पता चल गया। अब मैं मोमेंट लेने के लिए यहां पर हाथ रखता हूं, ये कितना डिस्टेंस, ये कौन सा फोर्स है, ये कैसे घूम रहा, क्लॉकवाइज, ये कैसे घूमेगा क्लॉकवाइज, और ये कैसे एंटी क्लॉकवाइज, तो ये दोनों क्लॉकवाइज जा रहे हैं। तो क्या लिख सकता, R B sine phi, total distance कितना कवर करेगा, अभी बताया एल इंटू कॉस थीटा, तो क्या लिखूंगा यहां पर, एल कॉस थीटा, ठीक है। इसी तरीके से क्या होगा, यहां पर ये प्लस आएगा तो प्लस क्या है, R B cos phi, R B cos phi, इसका परपेंडिकुलर डिस्टेंस क्या है, एल साइन थीटा, ठीक है। दोनों क्लॉकवाइज खत्म हो गया, is equals to X D, X D का परपेंडिकुलर डिस्टेंस क्या है, इतना डिस्टेंस, ये टोटल कितना था 2.5, तो कितना आएगा 1.5, ठीक है। अब इसको मैं सॉल्व करता हूं, आरबी की वैल्यू इसमें कॉमन है, ठीक है, तो मैं आरबी कॉमन निकाल लेता हूं। अब साइन फाई, तो साइन फाई की वैल्यू कितनी थी 53.13, ठीक है, इंटू एल, इसका एल कितना है 1.5, सॉरी इसका एल कितना है 1.05, 1.05, ठीक है, 1.05 into cos theta, cos theta मतलब क्या हुआ, कॉस 36.87 डिग्री, ठीक है, प्लस क्या लिखूंगा यहां पर, कॉस, कॉस फाई कितना है 53.13, ठीक है, मल्टीप्लाई 1.05 साइन 36.87 डिग्री, ठीक है, इसको ब्रैकेट में रखे, इज इक्वल्स टू क्या आएगा, एक्स डी 1.5, ठीक है। अब सॉल्व करते हैं, आरबी की वैल्यू कितनी आई थी, इसकी वैल्यू आई थी 500।
sine 53.13, इसकी वैल्यू कितनी आई 0.8, ठीक है, into 1.05 cos 36.87, इसकी वैल्यू कितनी आ रही है 0.839, ठीक है, प्लस कॉस 53.13, इसकी वैल्यू कितनी आई 0.6, 1.05 साइन 36.87, इसकी वैल्यू कितनी आ रही 0.63, ठीक है, एक्स डी 1.5, ठीक है। अब इन दोनों को मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो वैल्यू कितना आएगा, ब्रैकेट में 0.8 into 0.84 plus 0.6 into 0.63, कितना आया 1.05, ठीक है, into 500 divided by 1.5। तो इसको सॉल्व करने से सीधा एक्स डी की वैल्यू कितनी आ रही है 350 न्यूटन। Thank you.